एडवेंचर के शौकीन लोग अक्सर रोड ट्रिप पर निकलते हैं। भारत में ऐसी कई सड़कें हैं जिन पर चलने से पहले लोग दस बार सोचते हैं। इन सड़कों पर आए दिन हादसे होते रहते हैं, लेकिन फिर भी रोड ट्रिप के शौकीन लोग कहाँ मानने वाले हैं। इन सड़कों पर एक्सपर्ट ड्राइवर भी चलने से डरते हैं। यहाँ हम आपको ऐसे ही भारत की टॉप दस खतरनाक सड़कों के बारे में बताएँगे, जिन पर ड्राइविंग स्किल्स के साथ साथ अच्छी किस्मत भी होना बहुत ज़रूरी है। तो वीडियो में बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नंबर दस, चांगला पास। चांगला पास Ladakh को तिब्बत से जोड़ता है। इस सड़क से गुजरते हुए ड्राइवर्स की घिघी बन जाती है। चांगला पास पूरे साल बर्फ से ढका हुआ होता है। यहाँ जा रहे हो तो मेडिकल किट और गर्म कपड़े जरूर लेकर जाएं, क्योंकि चांगला पास का मौसम का कोई ठिकाना नहीं। इसकी अनुमानित ऊंचाई लगभग सत्रह हज़ार पाँच सौ पचासी फीट है। नंबर नौ, खारदुंगला पास। खतरनाक मोड़ों वाली इस सड़क पर आर्मी की कड़ी निगरानी रहती है। यहाँ गाड़ी चलाते हुए अच्छे अच्छे ड्राइवर्स के पसीने छूट जाते हैं। खारदुंगला पास में आप नुब्रा वैली से एंट्री करते हैं। यह सड़क अक्टूबर से मई तक बंद रहती है। इसकी अनुमानित ऊंचाई लगभग अठारह हज़ार तीन सौ उन्यासी फीट है। नंबर आठ, किन्नौर कालपा रोड। हिमाचल प्रदेश के किन्नौर को कालपा से जोड़ने वाले इस हाईवे को आप नर्क का हाईवे भी कह सकते हैं। यह सड़क पहाड़ को काटकर बनाई गई है और इस पर चलते हुए खाई और खतरनाक सुरंगें मिलना आम बात है। यह भारत को तिब्बत से जोड़ने वाली सड़क एन एच पाँच का एक हिस्सा है। नंबर सात, नाथुला पास। नाथुला पास भारत के सिक्किम और दक्षिण तिब्बत में चुम्बी घाटी को जोड़ता है। इसे दुनिया की सबसे ऊंची मोटरेबल रोड माना जाता है। यह भारत और चीन के बीच तीन ओपन ट्रेडिंग पोस्ट बोर्ड में से एक है। इस सड़क पर ड्राइविंग करना काफ़ी मुश्किल है। नंबर छः, माथेरान नेरल रोड। यह सड़क माथेरान और नेरल को जोड़ती है। सर्पीले आकार की इस सड़क पर ड्राइव करते हुए कलेजा मुंह को आ जाता है। यूं तो यह सड़क मक्खन की तरह स्मूथ है, लेकिन इतनी सक्रिय है कि आप गाड़ी की स्पीड नहीं बढ़ा सकते। पहाड़ियों से घिरा माथेरान अपनी प्रकृति सुंदरता के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है। नंबर पाँच, Leh Manali highway, Rohtang pass. Himachal Pradesh और Ladakh को जोड़ने वाले इस पास को रोहतांग पास या दर्रा के नाम से जाना जाता है। इस सड़क पर चलते हुए आपके धैर्य की बड़ी परीक्षा होती है, क्योंकि इस सड़क पर हमेशा ही जाम लगा रहता है और आप कछुए की रफ्तार से आगे बढ़ते हैं। बर्फबारी के मौसम में इस रोड पर दुर्घटनाएं होना बहुत आम बात है। नंबर चार, three level zigzag road, Sikkim. Sikkim में मौजूद यह सड़क काफ़ी घुमावदार है, जो इसे काफ़ी खतरनाक भी बनाता है। यह सड़क समुद्र तल से 11,200 फीट की ऊंचाई से होकर गुजरती है। इस रोड पर चलते हुए आपको बेहद ही खूबसूरत दृश्य देखने को मिलेंगे। हालांकि यहाँ की खूबसूरती देखते हुए अपनी निगाहें सड़क पर टिका कर रखना बेहद ज़रूरी होता है, वरना कभी भी दुर्घटना हो सकती है।
नंबर तीन, कोली hillsroad, तमिलनाडु। तमिलनाडु के नमक्कल ज़िले में स्थित कोली हिल्स एक खूबसूरत टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। यहाँ मौजूद एक पहाड़ी सड़क कितनी खतरनाक है, इसका अंदाज़ा तस्वीर को देखकर लगाया जा सकता है। इस रास्ते पर लगातार सत्तर हेयर पिन मोड़ हैं, जिसके कारण यह बाइकर्स के बीच काफ़ी फ़ेमस है। कोली हिल्स के नाम का शाब्दिक अर्थ मौत का पहाड़ है। नंबर दो, किश्तवर कैलाश रोड। यह सड़क नेशनल हाईवे 244 का हिस्सा है, जो चिनाब नदी के साथ साथ चलती है। इस बेहद खतरनाक सड़क के बारे में एथलीट मिल्क फ्लावर ने अपनी यात्रा के बारे में बताया था। इन्होंने यह यात्रा साल 2013 में की थी। इसके बारे में उन्होंने बताया कि इस सड़क पर यदि आप जल्दबाजी करते हैं तो फिर आपकी जान का भगवान ही मालिक है। यह सड़क काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। नंबर एक, Joji La Pass दर्रा। Joji La Pass दर्रा भारत की सबसे खतरनाक सड़कों में से एक है। पलक झपकी नहीं कि बंदा 3538 मीटर की ऊंचाई से सीधे नीचे टपक जाएगा। यह सड़क Srinagar से Leh जाते हुए रास्ते में पड़ती है। यह दर्रा Ladakh और Kashmir को जोड़ता है। यहाँ तापमान शून्य से माइनस पैंतालीस डिग्री नीचे तक चला जाता है। तो दोस्तों, ये थे ऐसी भारत की टॉप 10 सबसे खतरनाक सड़कें या खतरनाक रूट्स कह सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में एक ऐसी बेहतरीन जानकारी के साथ में।